अगर आप लोगों ने अपने एग्जाम के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे तो आप लोगों ने देखा होगा कि जो दिवस मनाए जाते हैं ना, इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की बात कर लीजिए, स्टेट PCS की बात कर लीजिए, या आप देखते हैं कि और भी आपके वनडे एग्जाम होते रहते हैं, SSC, Bank, Railway, इस तरह के। और राज्यों में भी आप देखते हैं वनडे एग्जाम होते रहते हैं, शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, पुलिस कांस्टेबल के लिए होते रहते हैं, पटवारी के लिए होते रहते हैं। तो इन सब एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इनके बारे में एक सामान्य जानकारी आपके पास होना चाहिए कि ये क्यों मनाया जाता है और कब से मनाना शुरू हुआ और इसे मनाने का उद्देश्य क्या है। क्योंकि आप देखेंगे 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय दूध दिवस मनाया जाता है। कब? 26 नवंबर को। और आपको बता दूं कि 1 जून को विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है। 26 नवंबर को राष्ट्रीय स्तर पर भारत में आप देखेंगे क्या मनाया जाता है, दूध दिवस। और 1 जून को विश्व दूध या दुग्ध दिवस मनाया जाता है। इन दोनों में आप लोग अंतर जरूर याद रखिएगा। और पहले अगर हम लोग विश्व दूध दिवस की बात कर लें तो आपको बता दूं कि ये दुनिया भर में 1 जून को विश्व दूध दिवस यानी कि world milk day मनाया जाता है। और स्वास्थ्य के लिए दूध कितना महत्व रखता है, ये हमारी डाइट का कितना जरूरी है, इस बात को समझाने के लिए और दूध को डाइट में शामिल करने के लिए, लोगों को जागरूक करने के लिए इस दिन को मनाया जाता है, 1 जून को विश्व दुग्ध दिवस। और विश्व दुग्ध दिवस मनाने की शुरुआत साल 2001 में हुई थी और इसकी शुरुआत संयुक्त राष्ट्र विभाग के विभाग खाद्य एवं कृषि संगठन द्वारा की गई थी। तो यहाँ संयुक्त राष्ट्र की बात हुई है तो इसके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो यूएन की बात हो रही है और इसकी बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। आप देखते हैं इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको न्यूयॉर्क शहर नगर न्यूयॉर्क यूएसए में देखने को मिल जाएगा। अभी वर्तमान में एक सौ तिरानवे सदस्य देश इसके है। और यहाँ आप देखेंगे कि एक और संगठन है खाद्य एवं कृषि संगठन, जो संयुक्त राष्ट्र के अंडर के में ही आता है। तो इसके बारे में भी आप लोग याद रखिएगा। इसे आप लोग एफ ए ओ के नाम से भी जानते हैं।
और इसकी स्थापना संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन की स्थापना 16 अक्टूबर 1945 में हुई थी। रोम, इटली में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। चलिए अब हम लोग बात करते हैं जो राष्ट्रीय स्तर पर दूध दिवस मनाया जाता है। तो ये आप देखेंगे पशुपालन विभाग 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाता है और राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार 2022 समारोह के दौरान प्रदान किया गया है और पशु संगरोध प्रमाणन सेवाओं का भी उद्घाटन किया गया है और प्रत्येक वर्ष 1 जून को विश्व दुग्ध दिवस के रूप में मनाते हैं। और राष्ट्रीय दूध दिवस की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि यह दिवस एक व्यक्ति के जीवन में दूध के महत्व को रेखांकित करता है और इसका उद्देश्य दुग्ध से संबंधित लाभों को बढ़ावा देना और दूध और दुग्ध उत्पादों के महत्व के बारे में लोगों में जागरूकता पैदा करना है। और 26 नवंबर 2022 को भारत में श्वेत क्रांति के जो जनक माने जाते हैं डॉक्टर वर्गीज कुरियन की 101वीं जयंती मनाई जा रही है। और डॉक्टर वर्गीज कुरियन की अगर हम लोग बात करें तो इनका जन्म कब हुआ था, किसका, डॉक्टर आप देखेंगे वर्गीज कुरियन की बात हो रही है। तो इनका जन्म हुआ था आप देखेंगे कि 26 नवंबर 1921 में और 9 सितंबर 2012 में इनकी डेथ हो गई थी। इन्हें मिल्कमैन के नाम से भी आप लोग जानते हैं और उन्हें भारत में श्वेत क्रांति के जनक के रूप में भी आप लोग जानते हैं। और ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लेगा कि श्वेत क्रांति का जनक कौन है, तो आप देखेंगे भारत में डॉक्टर वर्गीज कुरियन है। वह अपने ऑपरेशन फ्लड के लिए काफ़ी प्रसिद्ध रहे हैं, जिसे दुनिया के सबसे बड़े कृषि कार्यक्रम के रूप में जाना जाता है। उन्होंने विभिन्न किसानों और श्रमिकों द्वारा चलाए जा रहे 30 संस्थानों की स्थापना की और उन्होंने अमूल ब्रांड की स्थापना और सफलता में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जो अमूल का दूध आता है ना, उसी की बात हो रही है। उन्हीं के प्रयासों के परिणाम स्वरूप भारत में वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में अमेरिका को पीछे छोड़ते हुए दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक बन गया है दूध के मामले में। और उन्होंने दिल्ली दूध योजना के प्रबंधन में भी मदद की और कीमतों में सुधार किया। उन्होंने भारत को खाद्य तेलों में आत्मनिर्भर बनने में भी मदद की है। उन्हें रेमन मैग्सेसे पुरस्कार उन्नीस दिया गया, कृषि रत्न दिया गया उन्नीस सौ छियासी में और विश्व खाद्य पुरस्कार भी उन्नीस सौ नवासी में इन्हें दिया गया और कई सम्मान इन्हें मिले हैं। वह भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री से भी आप देखें उन्नीस सौ पैंसठ में सम्मानित हो चुके हैं। पद्म भूषण से उन्नीस सौ छियासठ में सम्मानित हो चुके हैं। पद्म विभूषण से उन्नीस सौ निन्यानवे में सम्मानित हो चुके हैं। ये सभी पुरस्कार आपको बता दूं, पद्मश्री हो, पद्म भूषण हो या पद्म विभूषण हो, भारत रत्न हो, ये उन्नीस सौ चौवन से शुरू हुए थे। ठीक है, तो इनके बारे में ये भी आप लोग याद रखिएगा। आप लोग इन्हें अपनी स्क्रीन पर देख भी रहे हैं।
अगर भारत में श्वेत क्रांति की बात करें तो ऑपरेशन फ्लड 13 जनवरी 1970 को लॉन्च किया गया था और यह विश्व का सबसे बड़ा डेयरी विकास कार्यक्रम था। 30 वर्षों के भीतर ऑपरेशन फ्लड ने भारत में प्रति व्यक्ति दूध उत्पादन को दुगना करने में मदद की और जिससे डेयरी फार्मिंग भारत का सबसे बड़ा आत्मनिर्भर ग्रामीण रोजगार उत्पन्न करने वाला क्षेत्र बन गया है। ऑपरेशन फ्लड ने किसानों को उनके द्वारा संपन्न संसाधनों पर सीधा नियंत्रण प्रदान किया और जिससे उन्हें अपने स्वयं के विकास को निर्देशित करने में मदद मिली। इससे न केवल बड़े पैमाने पर उत्पादन हुआ बल्कि इस, इसे अब श्वेत क्रांति के रूप में भी आप लोग जानते हैं, सफेद क्रांति। और इसका आप देखेंगे पहला चरण 1970 से 80 के बीच चला था और इस चरण को विश्व खाद्य कार्यक्रम के माध्यम से यूरोपीय संघ द्वारा दान किए गए बटर ऑयल और स्किम्ड मिल्क पाउडर की बिक्री से प्राप्त धन से वित्त पोषित किया गया था। दूसरा आप देखेंगे 1981 से 1985 के बीच चला था। इस चरण के दौरान दुग्धशालाओं की संख्या 18 से बढ़कर 136 हो गई थी और दूध की दुकानों का विस्तार लगभग 290 शहरी बाजारों में किया गया था और एक आत्मनिर्भर प्रणाली स्थापित की गई थी जिसमें 43,000 ग्राम सहकारी समितियों के बयालीस लाख पचास हजार दुग्ध उत्पादन उत्पादक शामिल थे। इसमें तीसरा स्टेज या तीसरा चरण 1985 से 1996 के बीच, इस चरण में डेयरी सहकारी समितियों का विस्तार कर उन्हें सक्षम बनाया गया और कार्यक्रम कार्यक्रम को अंतिम रूप प्रदान किया गया और इससे दूध की बढ़ती मात्रा की खरीद और बाजार के लिए आवश्यक बुनियादी ढांचे को भी मजबूत किया गया। और आप देखेंगे इसके उद्देश्य की बात करें, दूध उत्पादन को बढ़ावा देना, हो सकता है उद्देश्य पूछ ले आप लोगों से, प्रीलिम्स में पूछ ले, तो दूध उत्पादन को बढ़ावा देना, ग्रामीण आय में वृद्धि करना, उपभोक्ताओं के लिए उचित मूल्य मिलना। और एक तरह से आप देखिए दुग्ध क्रांति का भी प्रभाव पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश में आप लोग ज़्यादा देखने को मिलता है। यहाँ के किसान आपने देखा होगा कि अपनी खेती पाती भी करते हैं, किसानी भी करते हैं, उसी में आप देखते हैं पशुपालन भी करते हैं। तो आप देखते हैं अगर फसल बर्बाद होती है तो वो आप देखिए पशुओं की वजह से उन्हें कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होता है और दूसरे क्षेत्रों में ये कम देखने को आपको मिलता है। इसके महत्व की बात करें तो इसने डेयरी किसानों को स्वयं के विकास के लिए निर्देशित करने में मदद की है, उनके संसाधनों पर उन्हें नियंत्रण भी प्रदान किया है और इसने भारत को वर्ष 2016-17 में दुनिया में दूध का सबसे बड़ा उत्पादक बनने में मदद की है। वर्तमान में भारत 22% वैश्विक उत्पादन के साथ दुनिया का सबसे बड़ा दूध उत्पादक देश है। और आप देखिए कि फसल हो रही है तो खाने के लिए फसल से ही तो आप देखते हैं वो जो भी भूसा मूसा होता है निकलता है ना, तो गाय हो भैंस हो वही खाते हैं वो। तो किसानों को आसानी से वो ये काम कर भी सकते हैं, पाल भी सकते हैं पशुओं को। तो एक जून को आप लोगों को याद रखना है, विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है।
और मिल्क डे आपको बता दूं इंडियन यानी कि National Milk Day बाईस कब 26 नवंबर को मनाया जाता है, 26 नवंबर को। तो ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। राष्ट्रीय स्तर हो गया ये। और यहाँ आप जाएंगे तो दुनिया में बात हो रही है, 1 जून दुनिया के लिए मनाया जाता है दूध दिवस, और 26 नवंबर भारत में मनाया जाता है, ठीक है।